हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आज के वीडियो में आपके लिए लेके आई हूँ राजस्थान की फेमस पूरी के साथ बनने वाली Kachari Ki Chutney या Kachari Ki Laungi, जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, झटपट बन के रेडी हो जाती है। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे पाँच छह कचरी ली है। ये देखिए, कचरी इस तरीके की होती है, तो आपने देखी ही होगी। और यहाँ पे मैंने पाँच या छह ग्रीन चिल्ली ली है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हम सारी कचरी को छील लेंगे। इस तरीके से हमें सारी कचरी का छिलका उतारना है। अगर आप कचरी की सब्जी बना रहे हो तो छिलका उतारने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर Kachari Ki Chutney हम बना रहे हैं तो हमें छिलका उतारना होता है। तो सबसे पहले हमें कचरी को छीलना है। ये देखिए, सब्जी छीलने वाले पीलर से हम इसको छीलेंगे तो बहुत जल्दी छिल जाएगी। ये देखिए, मैंने कचरी को छील लिया है और छीलने के बाद मैं आपको बताती हूँ, इस तरीके से हम इसको गोल गोल काटेंगे, क्योंकि हम इसकी चटनी बना रहे हैं तो हमें इसे थोड़े पतले पतले पीसेस काटने हैं इसके। देखिए, इस तरीके से हम इसके गोल गोल स्लाइसेस कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें क्या करना है, सारी कचरी को छीलना है और छीलने के बाद सारी कचरी को काटना है और हरी मिर्च को भी छोटे छोटे पीसों में काटना है। देखिए, मैंने हरी मिर्च को काट लिया है, कचरी को काट लिया है। तो और हमें क्या लेना है, यहाँ पे मैंने दो चम्मच सौंफ ली है, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे हम, चीनी, चीनी हमने दो बड़ी चम्मच ली है। उसके अलावा मैंने चार पाँच साबुत मिर्च ली है लाल, एक चम्मच रेड चिल्ली, एक चम्मच जीरा, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है। तो मीठी लौंजी बनाने के लिए कचरी की हमें ये सारी चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले मैंने क्या करा, यहाँ पे एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने टू टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। ऑयल आप कोई सा भी कर सकते हैं ऐड। इसमें वन टेबल स्पून मैंने जीरा ऐड करा है। जीरे को एक बार हल्का सा हम भून लेंगे। ये देखिए, हल्का सा तड़का तैयार होने तो अब इसमें मैं ऐड कर दूंगी दो बड़े चम्मच सौंफ। सौंफ को मैंने हल्का सा मोटा कूटा हुआ है, या हल्का सा आप मिक्सी में पीस सकते हो मोटे। और उसके बाद मैं इसमें ऐड करूंगी चार से पाँच लाल मिर्च। चार से पाँच मैंने साबुत लाल मिर्च ऐड करी है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। इसको एक बार हम अच्छी तरह ये देखिए तेल में भून लेंगे सारी चीज़ों को और उसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि यह चटनी चार से पाँच मिनट में बनके रेडी हो जाती है। देखिए, धनिया पाउडर ऐड करा है, लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर दिया, हल्दी पाउडर और नमक हम स्वाद अनुसार डालेंगे। नमक आपको स्वाद अनुसार डालना है। एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए।
ये देखिए सारे मसाले हमारे अच्छी तरह भुन गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कचरी और हरी मिर्च। मैंने इसमें कचरी डाल दी है और अब आपको इसमें ऐड करना है हरी मिर्च, जिसे मैंने छोटे छोटे पीसीज में कट कर लिया था। हरी मिर्च भी देखिए मैंने इसमें ऐड कर दी है और इसे मैं अच्छी तरह मिक्स कर दूँगी। तो फ्रेंड्स ये मैक्सिमम चार से पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाती है और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। जैसे आप आम की लौंजी, आम की चटनी बनाते हैं, सेम वैसे ही Kachari Ki Chutney बनती है और ये राजस्थान की बहुत फेमस चटनी है। इसे पूरी के साथ राजस्थान में स्पेशली बनाया जाता है। वहाँ पे आलू और कचरी की सब्जी भी बनाई जाती है पूरी के साथ। तो एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। आप इसे परांठे के साथ या पूरी के साथ खाइए और वैसे आप इसे कचौरी के साथ भी या समोसे के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी है। तो इस तरीके से मैंने इसे एक से दो मिनट के लिए ढक के रख दिया था। ये देखिए ये हमारी बन के रेडी हो गई है और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच चीनी। इसमें मैंने दो बड़े चम्मच चीनी ऐड करी है और चीनी ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छी तरह मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमें इसे केवल एक मिनट के लिए और पकाना है ताकि चीनी हमारी मेल्ट हो जाए। बस हमें इसे एक मिनट के लिए और पकाना है। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारी देखिए राजस्थान की फेमस Kachari Ki Chutney, जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। मुझे तो एक्चुअली ये चटनी बहुत ज़्यादा पसंद है। एक मिनट हो गए हैं तो एक मिनट के बाद देखिए इस तरीके से सारी चीनी मेल्ट हो गई है। और ये देखिए आप देख सकते हैं कि देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही टेस्टी है ये। तो फ्रेंड्स रेडी है आपकी राजस्थान की फेमस Kachari Ki Chutney. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को देख रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.